जो अदर सोर्स है हमारे एग्जाम के अंदर सिक्स मार्क्स का वेटेज रखेगा। और ये कॉन्सेप्ट ना क्वेश्चन के बीच बीच में बड़ा आके परेशान करेगा, क्वेश्चन के ना बीच में आएगा, जैसे कि आज सैलरी के बीच में भी आ जाएगा, हाउस प्रॉपर्टी के बीच में भी आ जाएगा, यानी बहुत सारे क्वेश्चन के बीच में लास्ट में एक इनकम दे देगा। तो सबसे पहले समझते हैं अदर सोर्स का इनकम क्या है। हमारे पास ना हेड्स ऑफ इनकम की बात करें तो हमारे पास पाँच हेड हैं। समझिएगा आप, धीरे धीरे समझेंगे बिल्कुल समझ में आ जाएगा। पाँच हेड है। नंबर वन आपका जिसे हम सैलरी मान लें। नंबर दो यानी आप जॉब करते हो वहाँ से तनख्वाह मिलता है तो उसे सैलरी बोलेंगे। आपके पास रेंटल इनकम आ रहा है तो हाउस प्रॉपर्टी में चला जाएगा। आपके कोई एसेट्स को खरीद बिक्री के बाद आ रहा है तो कैपिटल गेन में आ जाएगा। आप कोई व्यापार करते हो, किसी चीज का बिजनेस करते हो, किसी चीज का दुकान है तो आ जाएगा पीजीबीपी में, profit gain business and profession. ये लास्ट में करेंगे, इसी के बाद इसी का चैप्टर का नंबर लगेगा अगली क्लास से। नंबर लास्ट, और आप इनकम कमाते हो कहीं, बेसिकली ये चार ही जगह से इनकम कमाए जाते हैं जो मेजर है, मेजर जो अपेरेंटली दिखता है, फिर भी आपके जैसे कह सकते हैं कि ऊपरी इनकम हो जाती है, काइंड ऑफ हम कह सकते हैं कि ऊपरी इनकम। तो ऊपरी इनकम यानी इधर उधर से छोटे मोटे इनकम आ जाते हैं, उसको हम रख देते हैं कहां पे सर, अदर सोर्स में। सर कुछ एग्जाम्पल, अभी बहुत सारे एग्जाम्पल देखेंगे इसमें। एग्जाम में सबसे पॉपुलर क्वेश्चन किस चीज पे आता है, दो तीन टॉपिक पे से आता है, मैं वो भी डिस्कस कर लूँगा, उसके बाद हम आगे चलेंगे। तो अदर सोर्स में क्या इनकम आ सकता है ऊपरी, आपने लॉटरी, तो लॉटरी आपका मेन बिजनेस नहीं होता नॉर्मली, तो वो भी आ जाएगा। आपका इंटरेस्ट, ब्याज, आप डिविडेंड कहीं म्यूचुअल फंड से मिल रहा हो, आपको इंटरेस्ट कहीं से भी मिल रहा हो, चाहे आप बैंक से लेते हो, पोस्ट ऑफिस से, व्हाटएवर, कोई भी नेम कॉल करो, कहीं से ब्याज मिल रहा है। और इसी तरीके से बहुत सारी चीजें हैं जो कि करीब बीस बाईस है, वो देखेंगे। हमसे एग्जाम में क्या पूछा जाता है सर क्वेश्चन एग्जामिनर के द्वारा कि अदर सोर्स में कितने इनकम आते हैं, लिस्ट बता दीजिए, कोई सात लिस्ट बता दीजिए, कोई आठ लिस्ट बता दीजिए। या फिर आपसे पूछा जाता है कि आप जब गिफ्ट रिसीव करते हो तो इसका क्या ट्रीटमेंट होगा अदर सोर्स में। या फिर पूछा जाएगा सर आप डिविडेंड का क्या ट्रीटमेंट है अदर सोर्स में। या फिर लास्ट पूछा जाता है कि कैजुअल इनकम क्या है। तो चार ही क्वेश्चन इसमें से बनते हैं, वो चार क्वेश्चन कर लीजिए। अदर सोर्स का क्वेश्चन आया तो इन्हीं चारों में से एक आएगा। पहला, अदर सोर्स के कितने इनकम हो सकते हैं, मैं लिस्ट पूरी आपको बीस से बाईस लिस्ट बता दूँगा, और भी होते हैं लेकिन आपके छह पूछे जाएँगे, बीस से बाईस कोई भी याद रख लोगे।
दूसरा गिफ्ट का क्या ट्रीटमेंट है अदर सोर्स में, तीसरा डिविडेंड का क्या ट्रीटमेंट है हमारा अदर सोर्स में, लास्ट हमारा कैजुअल इनकम क्या होता है, इसको डिफाइन करिए और इसमें ग्रॉसअप वगैरह कैसे करते हैं, तो सब चीजें हम धीरे धीरे करके देखेंगे। तो सर अदर सोर्स के इनकम की हम बात कर रहे हैं, इसमें से प्रैक्टिकल क्वेश्चन रेयर चांस, मतलब ना के बराबर ही है, थ्योरेटिकल पूछा जाएगा आपका। तो हम एक एक करके पॉइंट को कवर करने वाले हैं, जिसमें हम अदर सोर्स के अंदर सर सबसे पहले जो हम कवर करेंगे ना वो रिलेटिव के गिफ्ट की बात करेंगे। हम पहला पॉइंट जो कवर करने जा रहे हैं सर इसमें गिफ्ट। मैंने बोला सर एक तो है कि मुझे ओरली पढ़ना है बस, पहला बताया कि कोई नो इनकम, तो इनकम मैं पढ़ के बताऊंगा सर, इंटरेस्ट हो गया, डिविडेंड हो गया आपका, या मेंबरशिप फीस हो गया, एमबी एमएलए का सैलरी, तो, तो मुझे रीड करना है, वो आपको भी पता चल जाएगा। लेकिन जो बाकी के दो क्वेश्चन है ना, रिलेटिव से जो गिफ्ट या गिफ्ट जो मिलता है, और दूसरा हम बोल लें डिविडेंड, ये थोड़ा हैवी कॉन्सेप्ट है जिसको हमें समझना होगा, ठीक है ना। इनकम फ्रॉम रिलेटिव और by way of gift, gift की हम बात करेंगे मेनली, ठीक है। सर गिफ्ट में क्या कहता है लॉ, ध्यान से देखिएगा, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कोई भी आगे पीछे कर लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। सर इसमें सेक्शन ना हमेशा इसके अंदर सेक्शन 56 से स्टार्ट होता है और 56 सब सेक्शन 10 2 सारा ये सीरीज चलता है, तो मैं सेक्शन के ऊपर नहीं जा रहा, जिसको भी सेक्शन देखना है वो जाके किताब में देख सकता है, एग्जाम के अंदर इतना मैंडेटरी नहीं है सेक्शन, मैं पहले ये चीजें बता दूं आपको। सर गिफ्ट की बात करते हैं इसके अंदर। अब गिफ्ट ना हमें कहां कहां से मिल सकता है, पहले सवाल ये आता है कि सर गिफ्ट मिलेगा कहां कहां से और क्या क्या मिलेगा, ये भी सवाल आता है। सर अगर मैं गिफ्ट की बात करूं, अगर मैं सर गिफ्ट की बात करूं, या तो आपको गिफ्ट मिल सकता है रिलेटिव से। सर रिलेटिव कौन, अभी इसको भी हम डिफाइन करेंगे, रिलेटिव कौन है, income tax में हर किसी का डेफिनेशन है। या गिफ्ट मिलेगा आपको नॉन रिलेटिव से।
या मिलेगा नॉन रिलेटिव। बड़ी सिंपल सी वर्ड बोलूँ ना मैं तो रिलेटिव का मतलब है सर रिश्तेदार, और नॉन रिलेटिव का मतलब है हमारे दोस्त फ्रेंड जो कि हमारे रिलेशन में नहीं है। अब रिलेटिव को डिफाइन किया गया, हम रिलेटिव को तो बाद में, पहले आपके दिमाग में एक चीज होना चाहिए रिश्तेदार से मिलेगा। यहां पे गिफ्ट दो तरीके से मिल सकता है सर, आपके रिलेटिव से गिफ्ट मिल सकता है दो तरीके से, या तो आपको किसी भी ओकेशन पे मिल सकता है, आपका रिलेटिव से गिफ्ट जो मिलेगा तो किसी भी ओकेशन पे मिल सकता है, आपका बर्थडे पे भी मिल सकता है, और आपका मिल सकता है मान लेते हैं मैरिज पे भी गिफ्ट मिल सकता है, और भी किसी भी ओकेशन पे। तो रिलेटिव से जब कभी भी गिफ्ट मिलेगा, चाहे आपको मिले किसमें, कैश में, या फिर मिले आपको नॉन कैश में, रिश्तेदार से कैश में मिलेगा या नॉन कैश में मिलेगा, सर क्या मिल सकता है आपका? अगर मैं रिलेटिव से कैश की बात करें तो मॉनेटरी कब मिल सकता है, सॉरी कब मिल सकता है, वैसे इसमें ज्यादा डिफाइन नहीं करना। तो रिलेटिव से जो भी गिफ्ट मिलता है वो क्या होता है, फुल्ली एग्जेम्प्ट। यानी सर छप्पन दो दस इसका प्रोविजन सेक्शन है, उसके अंदर इसे कवर्ड नहीं किया गया है, एग्जेम्प्ट रखा गया है। एग्जेम्प्ट का मतलब आप अपने रिश्तेदारों से कोई भी गिफ्ट ले लो, आपको उस पर टैक्स नहीं देना, वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स हो जाता है। अब यहाँ मेजर होता है कि रिलेटिव का डिफाइन करना कि रिलेटिव क्या है। तो देखिएगा रिलेटिव, अब मान लेते हैं एक राम है और या फिर हम मान लेते हैं मिस्टर एक्स और मिसेस एक्स। तो पहली बात सर, ये दोनों एक दूसरे के लिए रिलेटिव है। दूसरा, अब मिस्टर एक्स के हम पीछे की बात करें तो इनके फादर और पीछे जाएं तो मदर, यानी मिस्टर एक्स का फादर और मदर ऑल्सो रिलेटिव। इधर ध्यान दीजिए, किस बात की आपको हंसी आ रही है? बिना रीजन के हंसना बहुत खतरनाक होता है। इसको ठीक से हम चार्ट बना लेते हैं। मिस्टर एक्स, मिसेस एक्स, इसके अगर हम बैक में जाएं, जिसको बोलते हैं हम इनके फादर और मदर, इसके बैक में जो होता है ना उसे पूर्वज का नाम दे देते हैं, ठीक है ना, नॉर्मली पूर्वज। और इसके आगे जो होता है उसे भावी पीढ़ी यानी एसेंडेंट और डिसेंडेंट हम मान के चलते हैं, ठीक है ना। तो सर इसके बाद इसके लिए मुझे, मैं यहाँ पे पूरा रिलेटिव समझाता हूँ, फिर मैं इधर कर दूंगा, यहाँ मुझे स्पेस कम पड़ जाएगा रिलेटिव समझाने के लिए, यहाँ समझते हैं, ठीक है, रिलेटिव, फिर मैं बाद में इसको अरेंज कर दूंगा। सर अब फादर की बात करें तो फादर के भी हो सकते हैं, नहीं वो तो उसमें हो गया ना, ब्रदर एंड सिस्टर। सर जो फादर के ब्रदर और सिस्टर होते हैं नॉर्मली शब्द में उसे चाचा और सिस्टर को बुआ कहते हैं। अब ऐसे ही आपका ब्रदर की बात करें तो ब्रदर की भी मिसेस हो सकती है, जिसे हम आंटी, अंकल या चाची, चाचा जो मर्जी। और इनके भी हस्बैंड हो सकते हैं, अभी सब आएंगे रिलेटिव में, चिंता मत। सेम मम्मी के भी भाई बहन, और सर मम्मी के भाई जो होते हैं उसे क्या बोलते हैं, मामा, और बहन को मासी। ब्रदर है मम्मी के तो इसकी वाइफ यानी मामी भी आ गई, और इनके हस्बैंड।
अब इनके बच्चे तक नहीं जाना है, ठीक है ना, कहीं भाई बहन बनाने लग जाओ फिर, इतने आगे नहीं जाना, बस यहाँ ब्रदर सिस्टर, दादा दादी तो है ही है, पूर्वज है वो, दादा पर दादा, उससे भी जितने भी दादा वो सारे हैं रिलेटिव में। अब आगे आ जाते हैं मिस्टर एक्स के चलें ये कहानी। अब आ जाते हैं मिसेस एक्स में, तो मिसेस एक्स के हो सकते हैं मदर और फादर। मदर और फादर। सर अब मदर और फादर की बात करें और मिसेस एक्स के भी हो सकते हैं ब्रदर। मेरे को इधर किसी ने गलत बता दिया, मेरे को लगता है नहीं ठीक है, ब्रदर और sister. Mister X Mrs X के सिस्टर को क्या बोलेगा? साली। और ब्रदर को? अब इनकी भी वाइफ और हस्बैंड हो सकते हैं, इनके लिए वाइफ और इनको इनके हस्बैंड, इसको क्या बोलेंगे? वो तो ब्रदर हो गए ना। तो वाइफ और हस्बैंड सिंपल सा समझ लीजिए, यानी इनके जो हस्बैंड है बड़े छोटे हुए ब्रदर हो गए जो भी मान लो, और ये अब पहली बात सर ये दोनों भी आपस में रिलेटिव है। अब आ जाते हैं, ये तो कहानी थी ससुराल वालों की और ये कहानी है अपनी, ठीक है। अब ससुराल वालों में भी ज्यादा दूर नहीं जाना, वाइफ के भाई से मतलब रखना, उसकी वाइफ से मतलब रखना, उसके बच्चे से मतलब मत रखना बिल्कुल भी। सेम वाइफ के सिस्टर से मतलब रखना, उसके हस्बैंड से मतलब रखना, और उनके बच्चे का कोई लेना देना नहीं है।
और साथ के साथ वाइफ के मम्मी से भी और वाइफ के पापा से भी आपको मतलब रखना है। यहाँ पे इसकी, इनकी मम्मी के ब्रदर सिस्टर काउंटेबल नहीं होंगे, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे अपनी मम्मी के तो ब्रदर सिस्टर ले लिए और पापा के भी ब्रदर सिस्टर ले लिए, यहाँ पे मम्मी के ब्रदर सिस्टर को नहीं लिया जाएगा। सर अब आगे की बात करते हैं, ये तो हो गए करंट में, ये तो करंट में चल रहे हैं, ये पुराने हो गए। अब नए की बात कर लेते हैं। नए में इसके बच्चे यानी सन या फिर ये भी रिलेटिव का पार्ट माने जाएँगे। चलिए सर अब सन के साथ आ जाते हैं। इनकी वाइफ होगी नहीं होगी? जब पीछे हो गया तो आगे भी तो होना ही है। और डॉटर के क्या बोलते हैं इनको? बेटी बोलते हैं डॉटर के हस्बैंड को, जमाई राजा, ठीक है ना। चलिए तो ये पूरा रिलेटिव है। अगर इस ग्रुप जो मैंने बनाया इसमें से किसी ने भी हमें गिफ्ट दिया, चाहे आपको एक हजार रुपए गिफ्ट दे दे, चाहे एक करोड़ रुपए गिफ्ट दे दे, चाहे आपका कुछ भी गिफ्ट दे दे रिलेटिव से, income tax बोलता है माफ है, टैक्सेबल नहीं होगा। आप ले लो गिफ्ट, हम इससे पूछेंगे तुम पैसे कहाँ से लाए हो, उसके ऊपर टैक्स लगा देंगे। समझे बात आप? यानी जो गिफ्ट देने वाला है उसको डरने की जरूरत है, लेने वाले को कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। तो ये डेफिनेशन जो था आप जब देखोगे ना तो ये पूरा का पूरा डेफिनेशन किसका है सर? रिलेटिव का। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए। और मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करूँ तो एग्जाम के अंदर एज सच रिलेटिव की डेफिनेशन आएगी नहीं, बस आपको दिमाग में होना चाहिए सर ये सारे रिश्तेदार हैं, बाकी रिश्तेदार इसके अलावा भी बहुत होते हैं, जैसे इनके बच्चे, ठीक है ना, तो बोलते दूर के रिश्ते में, तो दूर वाला नहीं चलेगा यहाँ। अरे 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 चलिए सर, यानी लॉ कहता है गिफ्ट में कि आप अगर कैश लो चाहे नॉन कैश लो, नॉन कैश में क्या आ जाता है सर? नॉन कैश में ज्वेलरी आ सकता है, नॉन कैश में मोटर कार आ सकता है, और, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो मॉनेटरी में नहीं है। आप अगर रिलेटिव से लेते हो तो सारा क्या माना जाएगा? एग्जेम्प्ट माना जाएगा, ठीक है सर। अब बात करते हैं नॉन रिलेटिव।
नॉन रिलेटिव से भी गिफ्ट आप ले सकते हो, या तो लोगे आप कैश में या तो लोगे आप नॉन कैश में। सर अगर आपने लिया कैश में, अगर आपने लिया किसमें, इसको दूसरे तरीके से कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं इसको, या तो आप लोगे या फिर नॉन कैश। अगर आपने लिया कैश में सर पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट कहा गया है। आप याद करो रेजिडेंशियल स्टेटस, वहां पे भी एक गिफ्ट वाला पॉइंट, वहां भी मैंने थोड़ा सा बताया था, रिलेटिव से एग्जेम्प्ट होता है पचास हजार। अगर पचास हजार रुपए से एक रुपया भी एक्स्ट्रा मिला तो in excess of, in excess of fifty thousand will be fully taxable, will be मतलब पूरा सा टैक्सेबल है। आपको किसी ने पचास हजार या एक रुपया दे दिया तो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। अगर आपको पचास हजार दिया कैश में तो फिर वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सर अब रिलेटिव का मतलब क्या एक बार में पचास हजार बोला जा रहा है या टुकड़ों में भी? अब एक दोस्त से पचास हजार है या सभी दोस्त को मिला के? तो जवाब है सबका एग्रीगेट अमाउंट। यहाँ पे वर्ड है एग्रीगेट, मतलब सबको जोड़ के। मान लो आपके दोस्त राम ने दस दिए, किसी ने पंद्रह दिए, किसी ने बर्थडे पे दिए, किसी ने आपके एनिवर्सरी पे दिया, किसी ने होली पे दिवाली पे दिया, पूरे साल के इनकम को जोड़ लीजिए कैश में और उसका पचास हजार से एक्सीड होगा तो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ पे एक पर्सन या सिंगल पेमेंट से कोई लेना देना नहीं है।
सर ये
फ्रेंड, दोस्त, नॉन रिलेटिव, आपके दोस्त अगर अच्छे हैं तो करेंगे।
पचास हज़ार फिफ्टी पचास हज़ार से ज़्यादा अगर होगा तो टैक्सेबल होगा ना, तो टैक्सेबल कौन करेगा?
हाँ
ये जिसको मिल रहा है गिफ्ट।
बिल, बिल्कुल, जो रेसिपिएंट है वो टैक्स देगा। हम्म
गवर्नमेंट को पता कैसे?
गवर्नमेंट तो आपके ऊपर जब पैसे देंगे तो वो सब कुछ लिखते हैं ना, पेटीएम करेंगे, फोन पे करेंगे, पैसा देंगे तो वो बताएँगे। आप देखो बोलते हैं कि गवर्नमेंट को कैसा पता चलेगा, गवर्नमेंट बोलता है कि जो काम कर रहा है उसको पता चलने नहीं भी चाहिए, रेड कैसे मारेंगे। दूसरे लोग बताओ, आप गोल्ड खरीदने गए, आप घर खरीद के लेके आओ, आप एक लाख रुपए का गोल्ड खरीदो, पैन कार्ड मांगेंगे वो। दो लाख रुपए का गोल्ड खरीदो, बोलेंगे बिना पैन कार्ड के नहीं देंगे हम। तो आप तो नहीं बता रहे ना गवर्नमेंट को, तो पैन कार्ड जब उसने दुकानदार ने मांगा तो दुकानदार बताएगा गवर्नमेंट को, भैया ये आया था एक लाख रुपए का गोल्ड ले गया, आप पूछ लो कहाँ से पैसा लाया वो। बैंक में पैसे जमा करोगे, बैंकर कुछ नहीं बोलेगा आपसे। बैंक के अंदर आपने एक करोड़ रुपए जमा कर दिया, बैंकर कुछ नहीं बोलेगा, बैंकर चुपचाप एक मैसेज कर देगा income tax डिपार्टमेंट को। उनका पूरा सिस्टम जो है ना 360 में कनेक्टेड है सबसे। वो जैसे ही पैन नंबर डिटेल डालते हैं ना तो पूरा रिफ्लेक्ट हो जाता है। और जैसे ही कोई मोटा ट्रांजैक्शन पंच होता है ना तो उनके सिस्टम में जैसे होता है ना ब्लिंक हो जाना, पता चल गया, तो वैसे उनके सिस्टम में रिफ्लेक्ट होने जा, लग जाता है। फिर वो सब चेन को कनेक्ट कर देते हैं, कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ से क्या करा है। फिर आपको नोटिस भेजते हैं कि भैया मुझे जवाब दो, घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपने सही जवाब दे दिया तो ठीक, अगर नहीं सही जवाब दिया तो फिर वो आपके ऊपर पेनल्टी, फाइन, जेल जो मर्जी करें वो कर सकते हैं आपके ऊपर, ठीक है ना सर। तो ये कैश में पता चला। नॉन कैश आइटम के अंदर सिर्फ कुछ बातों को रखा गया है नॉन कैश आइटम में, जो कैपिटल एसेट्स में पर्सनल अफेक्ट्स के एक्सेप्शन थे उनको रखा गया है, जैसे painting, art, sculpture, drawing, jewellery, और एक बुलियन भी आता है। बुलियन क्या बोलते हैं, जो सोने के सिक्के बोलते हैं ना, जिसे गोल्ड कॉइन, उसे बुलियन भी बोला जाता है। तो ये बुलियन, ये सात चीजें हैं टोटल, वो अदर देन कैश में। अगर आपने किसी को कार गिफ्ट कर दिया, आपको कार नॉन रिलेटिव से कार मिला, एग्जेम्प्ट है सर। एप्पल मोबाइल फोन मिल गया, एग्जेम्प्ट है। आपको क्लॉथ मिल गया बहुत महँगा, एग्जेम्प्ट है। आपको वॉच मिल गया, एग्जेम्प्ट है। ये सिर्फ सात चीजें अगर मिला ना आपको तो वो टैक्सेबल हो जाएगा अदर देन कैश वाला। तो अदर देन कैश में वो सात चीजें क्या है? नंबर वन ज्वेलरी, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, बाकी मैंने नोट्स में आगे डाल दिए। नंबर टू ड्राइंग, नंबर तीन पेंटिंग, नंबर चार स्कल्पचर, नंबर पांच आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, नंबर छह बुलियन। एक और पॉइंट है वो दिखा देते हैं सर, ये पॉइंट है नहीं, शेयर सिक्योरिटी पे बाद में आएँगे। आपका jewellery, archaeological collection, drawing, painting, sculpture, any work art, और ये कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छह सात। ये सात ऐसी चीजें हैं, अगर आपको मिलता है अदर देन रिलेटिव से तभी उसको आप टैक्सेबल के कैटेगरी में रखोगे। अगर इसके अलावा कुछ मिलता है, जैसे सर आपको इसके अलावा क्या मिलता है, आपको कार मिल गया। इसलिए आप देखोगे ना, आप मूवी फिल्म इंडस्ट्री में तो वो गिफ्ट में कार ज्यादा गिफ्ट करना प्रेफर करते हैं। तो वो एक जगह दे रखा है जहाँ से टैक्स को बचाया जा सकता है। उसने अपने फ्रेंड को क्या करा, कार गिफ्ट कर दिया या कुछ ऐसा। गोल्ड वगैरह नहीं देखा कि भैया इस हीरो ने, एक्टर ने इस एक्टर्स को कोई नेकलेस दे दिया, नहीं, कार जरूर गिफ्ट करते हुए देखा होगा। तो जो टैक्स का प्लानिंग करते हैं ना, तो अगर ये पाँच सात चीजों में से कुछ भी दे दिया उसने, तब तो भैया जिसको गिफ्ट मिला होगा उसके हैंड में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन इन सात चीजों के अलावा कुछ भी किया ना तो सर वो टैक्स फ्री है। सर टैक्सेबल क्या होगा यहाँ पे,
प्लॉट मिल गया तो।
अभी बात करेंगे, अलग है प्लॉट की बात अभी आएगी इसमें। अब इन सात चीजों में टैक्सेबल कैसे करेंगे सर? सरकार क्या करने वाली है, इनका फेयर मार्केट वैल्यू निकाल लेगी, एफएमवी जिसे बोलते हैं, फेयर मार्केट वैल्यू निकाल लेगी गवर्नमेंट। सर गवर्नमेंट इसका फेयर मार्केट वैल्यू निकाल के एफएमवी और पचास हजार अप टू फिफ्टी थाउजेंड तक एग्जेम्प्ट है। सर पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है और पचास हजार से अगर ऊपर मिला तो सेम प्रोविजन लग जाएगा in excess of fifty thousand rupees fully amount taxable. मान लो आपको एक तोला गोल्ड मिल गया और एक तोला गोल्ड की हम बात करें ज्वेलरी मिल गया, उसकी कीमत मान लेते हैं बावन हजार है, तो पचास से तो एक्सीड ही हो गया, तो आपके पूरे बावन हजार रुपए जिसने रिसीव किया है गिफ्ट उसके ऊपर टैक्सेबल हो जाएगा। सपोज करो आपको आधा तोला गोल्ड मिलता है, हाफ, जिसकी कीमत है चालीस हजार रुपए, पूरे साल में और किसी ने गिफ्ट नहीं दिया, टोटल चालीस हजार ही मिला है आपको, उस सिचुएशन में आपका टैक्सेबल कितना होगा, जीरो।
सो फर्स्ट आपने बोला था स्टार्टिंग में कि जिसे गिफ्ट मिलेगा उसे कोई डरने की जरूरत नहीं क्योंकि उसे टैक्स नहीं करना।
रिलेटिव के केस में, नॉन रिलेटिव के केस में जिसे गिफ्ट मिलेगा वो भी टैक्स देगा, ठीक है ना। चलिए सर, क्या डबल टैक्स कैसे होगा?
डबल टैक्स नहीं होता जो उसको भी देना पड़ेगा।
वो तो टैक्स देखो, अब ज-, जैसे जीएसटी है, जीएसटी तो हर किसी पे लगता है, बेचने वाला भी और खरीदने वाला दोनों पे ही लग जाता है, डबल टैक्स नहीं लगेगा। वो, वो रिसिपिएंट को बोला गया कि भैया नॉन सिर्फ ये टैक्स को चोरी करने से बचा, नहीं तो क्या करते, मैं आपको दस तोला सोना दे देता और फिर बोलता दे दे, आपके लिए पूरा एग्जेम्प्ट हो गया, आपको कुछ करना नहीं है, मेरे पास वापस आ गया, मेरे लिए खर्चा माना जाएगा, आपके लिए कुछ भी नहीं होगा वो। तो इसलिए उसको रोकने के लिए किया गया। तो रिलेटिव के केस में ना, रिलेटिव के केस में एग्जेम्प्ट कर दिया गया आपको। सर इसके बाद आगे चलें, देखते जाइए, इसके बाद इसके भी कुछ एक्सेप्शन केस हैं। सर गिफ्ट जो है ना, कुछ ऐसे ओकेशन पे मिले, मैरिज के ओकेशन पे, या कुछ ऐसे केसेस है ट्रस्टी से मिले आपको, या फिर आपका गिफ्ट और किसी वे में मिलता है आपको, वो एग्जेम्प्ट हो जाता है। एक तो रिलेटिव नॉन रिलेटिव है। अब मान लेते हैं रिलेटिव का तो टेंशन है ही नहीं सर, हमेशा क्या है आपके बर्थडे पे दे, संडे दे, मंडे दे, जो भी दे, सारा एग्जेम्प्ट है। लेकिन नॉन रिलेटिव वाली टेंशन वाली बात है कि इसका एग्जेम्प्ट हो भी सकता है और नहीं भी। अगर नॉन रिलेटिव ने, अगर एक्सेप्शन केस की बात करें, नॉन रिलेटिव ने on the occasion of, on the occasion of marriage, अगर मैरिज पे आपको मिलता है तो सर ये पूरा एग्जेम्प्ट है। अगर आप किसी ट्रस्ट को देते हो या ट्रस्ट से लेते हो तब भी एग्जेम्प्ट है। ट्रस्ट का मतलब क्या है, कुछ एनजीओ वगैरह होते हैं, जैसे कोई ब्लाइंड चला रहा है, कोई आपका ओल्ड एज होम चला रहा है, तो ऐसे जो ट्रस्टेड होते हैं, आपने उसको गिफ्ट दिया तो उनके लिए भी एग्जेम्प्ट। अगर उन्होंने आपको कोई गिफ्ट दे दिया तो वो भी क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट, लेकिन वो रिलेटिव तो नहीं है ना, तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और सर क्या है, बस ये दो पॉइंट ही लिख लेते हैं, इनफ है। ये तो बात थी आपके गिफ्ट में नॉन रिलेटिव से मूवेबल प्रॉपर्टी की। मैं थोड़ा सा इसको और चेंज कर देते हैं, यानी गिफ्ट दो हो सकते हैं सर और एक हो सकता है सर इमूवेबल, मतलब वही जो सीखा है आपने लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है ना, इमूवेबल मतलब लैंड और बिल्डिंग। सर इमूवेबल के केस में अगर आपको मिलता है एक तो विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, मतलब कोई कंसिडरेशन है ही नहीं। विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन का मतलब सर कोई कंसिडरेशन नहीं, मुफ्त में।
अगर आपको प्रॉपर्टी मिलता है विदाउट कंसिडरेशन, सर अगर विदाउट कंसिडरेशन आपको मिलेगा ना तो आपका एग्जेम्प्ट होगा अप टू, वही कहानी रहेगी पचास हजार, और जो पचास हजार रुपए तक का अगर कोई लैंड बिल्डिंग है, वैसे रूरल एरिया में हो सकता है, तो पचास हजार रुपए तक का लैंड और बिल्डिंग है तो वो क्या हो जाएगा एग्जेम्प्ट। अगर एक्सेस है तो fully taxable sir, exempt up to fifty thousand. अगर आपको मिलता है विद कंसिडरेशन लोअर रेट पे, जैसे आपके नॉन रिलेटिव दोस्त ने एक करोड़ की प्रॉपर्टी आपको पचास लाख रुपए में बेच दिया, तो किस पे, लोअर रेट पे। अगर आपको ये मिलता है लोअर रेट पे, तो सर लोअर रेट के केस में, सर लोअर रेट के केस में आपका कैलकुलेट होगा F M V, fair market sir value, fair market value, और आपका इनकम माना जाएगा, इनकम माना जाएगा आपका अदर सोर्स के अंदर is equal to F M V minus में, एफ एम वी माइनस में सर माइनस में कंसिडरेशन, माइनस में कंसिडरेशन। सर मतलब मान लो आपको एक प्रॉपर्टी पचास लाख रुपए का मिला है, तो आपने पेमेंट कितना किया पचास लाख, एक्चुअल में उसका मार्केट प्राइस कितना था एक करोड़, तो सर एक करोड़ माइनस अदर सोर्स में कितना टैक्सेबल हो जाएगा पचास लाख का। यहां पे अगेन आ जाएगा आपका S D V, stamp duty valuation. आपको कैपिटल गेन में देखा था आपने, कैपिटल गेन में ही देखा था ना S D V, stamp duty valuation. उसके अंदर क्या था, एक सौ दस परसेंट के तक वेरिएशन है तब तो भैया चले चलने दो जो आपने बोला है सेल कंसिडरेशन, और अगर एक सौ दस परसेंट से अबव है वेरिएशन तो जो एसडीवी बोलेगा वो मानना पड़ेगा। तो सर अगर यहां पे आ जाता है, कैपिटल गेन में बहुत इंपॉर्टेंट है ये सेक्शन। चलिए सर अगर ये जाता है वैल्यूएशन, अगर एसडीवी की बात करें, क्योंकि हो सकता है ना एफएमवी जो निकाला होगा एसडीवी में ही निकाला होगा, तो एसडीवी में वही कहानी रिपीट होने वाली है। जिसने कैपिटल गेन किया उसको कोई समझने में दिक्कत नहीं होगा, 110% की मैं क्या बात कर रहा हूं। जिसने नहीं कर रखा कैपिटल गेन, सबसे लास्ट सेक्शन में कराया था मैंने, तो उसके लिए थोड़ी सी ये रहेगा सर 110% क्या हो गया, तो मैं उसको अलग से समझा दूंगा। 110% के वेरिएशन तक चलेगा। अगर 110% से ज्यादा वेरिएशन हुआ तो आपका सेल कंसिडरेशन माना जाएगा एसडीवी वैल्यू। सर क्या है ये सेक्शन एक बार देख लीजिए। जैसे मान लो आपका एफएमवी, आपने बोला सर फेयर मार्केट वैल्यू है 50 लाख, आपने सेल्स आपने माना है, यानी आप मान के चल रहे हो सर कितना है एफएमवी, या मैं बोल देता हूं कि आपने सेल किया है इसको कितने का, लेकिन गवर्नमेंट कहता है एसडीवी, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूअर बोलता है कि ये आपका 55 लाख का है, लेकिन आपने पार्टी अपने फ्रेंड से रिसीव किए, आपने फ्रेंड से रिसीव किए 30 लाख रुपए, तो मैं फ्रेंड के लिए टैक्स कैलकुलेशन निकालूंगा। सर फ्रेंड के जो डिफरेंस आएगा वो अदर सोर्स में जाएगा। फ्रेंड कहेगा सर मेरे लिए यहां पे देखा जाए तो सर मेरे दोस्त ने मेरे को बताया था 50 लाख रुपए और मैंने 30 दे दिया, तो मेरा बेनिफिट कितना है? तो सर मैं 20 लाख रुपए की इनकम को कहां कंसीडर कर लूंगा? Income from other source, income from other source, income from other source. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, अभी मैं सारी बातों को कवर करूंगा क्योंकि सबसे बड़ा गिफ्ट है, उसके बाद तो सारा रीडेबल है बस। मान लेते हैं एफएमवी, सर यहां पे एसडीवी को कुछ क्यों नहीं किया? देखो वैल्यू, इनमें वेरिएशन कितना है, आप वेरिएशन देखो तो सरकार बोल रही है 55, आप बोल रहे हो 50, तो आपकी बात में और उसमें उनकी बातों में कितने प्रतिशत का डिफरेंस है? तो कितने प्रतिशत का परसेंटेज निकालने के लिए क्या करते थे हम, डिफरेंस अमाउंट इनटू में जितने का आपका एफएमवी है, एसडीवी नहीं, इनटू में 100। दैट इज आप क्या करोगे सर, पांच रुपए, पांच लाख का डिफरेंस है डिवाइडेड बाई 50 इनटू में 100, तो दैट इज 10%। अगली बार बोला सर मैंने प्रॉपर्टी जो बेचा है ना वो बेचा है 50 का, गवर्नमेंट एसडीवी कहता है सर आपकी प्रॉपर्टी जो है वो है साठ लाख रुपए का, और आपको फ्रेंड ने आप पैसे जो लिए हैं वो लिए मान लेते हैं बीस लाख रुपए। कितने लिए? अब फ्रेंड का टैक्स निकालो सर, क्योंकि फ्रेंड रिसीव कर रहा है, हम तो इस रिसिपिएंट पेमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, बेचने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ऑलरेडी कैपिटल गेन में डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पे तो रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से चल रहा है। तो सर यहाँ पे आपका जो माना जाएगा ना सेल्स, सरकार ने बोला भैया मेरी और तुम्हारी बातों में डिफरेंस कितना आ रहा है सर? सर बीस प्रतिशत का आ रहा है। अगर मेरी और आपकी बातों में बीस परसेंट का डिफरेंस आ रहा है तो तुम झूठ बोल रहे हो, अब हमारी मानो ये कितना लोगे आप? साठ लाख। और सर आपके फ्रेंड ने कितने दिए और आपका टैक्सेबल कितना हो जाएगा? देखो एग्जाम्पल मैंने दोनों सेम रखा, यहाँ पे टैक्सेबल कितना हो रहा था और यहाँ पे टैक्सेबल कितना हो गया चालीस लाख। तो जो अदर सोर्स में पैसे रिसीव करेगा ना, तो मैंने वही बोला है कि एसडीवी वैल्यू एक सौ दस परसेंट से ज्यादा है तो सेल कंसिडरेशन क्या मानोगे आप? एसडीवी वैल्यू। यहां तक क्लियर हो गया आपको? ठीक है। अब अगर कोर्ट में मान लेते हैं आपका फ्रेंड जिसको गिफ्ट मिला है या जिसने गिफ्ट दिया है वो स्टैंप ड्यूटी वैल्यूएशन ऑफिसर से या एसडीवी अमाउंट से मतलब के एग्री नहीं कर रहा, तो ऐसे सिचुएशन में ये केस रेफर हो जाएगा एओ के पास, यानी असेसिंग ऑफिसर के पास। अब असेसिंग ऑफिसर की मर्जी है कि वो इसको क्या करता है, कम वैल्यू पे लेगा या ज्यादा वैल्यू पे लेगा। यानी यहाँ सिंपल सी बात है, क्या ये केस एओ के पास जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है, जैसे कि पहले वाला केस था हमारा कंपनसेशन एनहांसमेंट वाला, आपको याद होगा स्पेशल केस में किया था जबकि आपके प्लॉट को ले लिया था, तो वैसे ही ये एओ के पास इसका केस का रेफर जा सकता है। सर एक यहाँ पे कहानी आती है कि अब जो प्रॉपर्टी दे रहा है ना, जो प्रॉपर्टी को दिया जा रहा है, ये दो तरीके का पर्सन हो सकता है। जो आपका फ्रेंड ने जो गिफ्ट दिया, या तो हो सकता है वो प्रॉपर्टी डीलर हो, या हो सकता है वो नॉर्मल पर्सन हो। अगर प्रॉपर्टी डीलर है ना, तो उस केस में बोला गया यहाँ पे वेरिएशन लगाएंगे बीस परसेंट, थोड़ा सा रिलैक्सेशन अभी अमेंडमेंट आया हुआ है इसमें, मतलब कि अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट है, तो बोला गया कितना लेंगे हम, बीस परसेंट का वेरिएशन लेंगे। लेकिन कुछ कंडीशन है, घर जो वो दे रहा है या फिर बेच रहा है वो नया बना हुआ घर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पुराना रीसेल वाला है। चेन जो होता है ना, मकान का चेन होता है हमारा, तो चेन के अंदर क्या होता है, फर्स्ट ओनर सेकंड ओनर। जैसे कार है, आपने पहले कार खरीदा, आपको मजा नहीं आया, आपने किसी और को बेच दिया, उसको भी मजा नहीं है, उसने किसी और, तो यहाँ पे कितने ओनर हो गए, दो ओनर हो गए।
तो ऐसे ही वहाँ पे कंडीशन है कि सर बीकॉम के लेवल पे इतना रेलेवेंट नहीं है, लेकिन मैं जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। प्रॉपर्टी डीलर अगर गिफ्ट देता है ना तो उस केस में 20% का वेरिएशन अलाउड है और 20% में भी तीन कंडीशन वहाँ फुलफिल करना पड़ता है। सर पहला, घर पुराना नहीं होना चाहिए। दूसरा, आपका जो चेन है वो एक से ज्यादा, वैसे भी बात होगी घर पुराना नहीं होगा तो घर का चेन एक से ज्यादा नहीं। तीसरा, आप प्रॉपर्टी डीलर यानी आपका वो स्टॉक इन ट्रेड के तरीके से काम होगा। तो लगभग लगभग हम देखें तो गिफ्ट के केस में, और गिफ्ट के केस में एक पॉइंट और लिख देते हैं, एग्जेम्प्टेड इनकम। अगर कोई आपको ऐसा है जो कि उसके लिए एग्जेम्प्टेड है और वो गिफ्ट में आपको दिया जाता है तो वो क्या हो जाएगा, हमारा फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अगर कोई एग्जेम्प्टेड इनकम गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया उसके लिए तो वो एक, वो नहीं माना जाएगा। तो सर फटाफट से हम गिफ्ट को कंपाइल करते हैं। सर गिफ्ट में क्या है, सर अगर आप गिफ्ट रिसीव करते हो रिलेटिव से तो सारा एग्जेम्प्ट है भैया, कोई भी दे, कैसे भी दे, कैश दे, नॉन कैश दे। अगर गिफ्ट रिसीव करते हो आप नॉन रिलेटिव से तो कैश में लोगे तो पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट, बैलेंस आपका सारा टैक्सेबल हो जाएगा। बैलेंस टैक्सेबल नहीं होगा, सारा टैक्सेबल होगा। सर पचास हजार एक पेमेंट लेना है या फिर मल्टीपल पेमेंट हो सकता है? सर पचास हजार मल्टीपल पेमेंट हो सकता है और डिफरेंट डिफरेंट फ्रेंड से भी हो सकता है। अगर आप नॉन कैश में लेते हो तो सिर्फ सात बातों को कंक्लूड करना है इसके अंदर, जो कि था आपका पर्सनल अफेक्ट्स, जिसे हमने बोला था एक्सेप्शन केस में, जैसे कि आपका ड्राइंग, पेंटिंग, स्कल्पचर या फिर आपका आर्ट या बुलियन या ज्वेलरी, उनको अगर मिलता है तो एफएमबी ले लो। एफएमबी से अगर आपका जो भी मार्केट वैल्यू उसको कंसीडर करोगे पचास हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है। अगर पचास हजार से ऊपर जाता है तो फुल्ली क्या हो जाएगा हमारा टैक्सेबल। प्रॉपर्टी के केस में देखा जाए या तो प्रॉपर्टी आपको फ्री में मिलेगा तो पचास हजार रुपए तक की प्रॉपर्टी अगर आपको मिलती है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट, पचास हजार से ऊपर की मिलती है तो आपको फुल्ली टैक्सेबल। अगर आपको कंसेशनल रेट पे गिफ्ट मिल गया वो, तो उससे भी अदर सोर्स में मान लिया जाएगा। जितना भी कंसेशनल रेट का आपका जो गिफ्ट निकाला जाएगा यानी अदर सोर्स का इनकम निकाला जाएगा, मार्केट वैल्यू माइनस में जितना आपने पेमेंट किया डिफरेंस जो होगा वो आ जाएगा हमारा अदर सोर्स। तो ये हमारा इसका था किसका, गिफ्ट का पूरा पॉइंट। अब गिफ्ट ना एक एम्प्लॉयर भी अपने एम्प्लॉय को देता है। एक होता है एम्प्लॉयर गिफ्ट दे रहा है किसको, अपने एम्प्लॉय को। सैलरी वाले चैप्टर में हमने थोड़ा देखा था, थोड़ा क्या बहुत देखा था ये तो, जिसको सैलरी का प्रोविजन है तो वहाँ पे याद होगा। वहाँ पे कहा गया है सर आपका पाँच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है if other than, other than cash हुआ, यानी कैश के अलावा हुआ तब पाँच हजार एग्जेम्प्ट है। इन केस आपका अगर कैश में हुआ तो फुल्ली टैक्सेबल। सर यहाँ पे एक बात और कहूँगा, वहाँ पे गिफ्ट में जैसे यहाँ पांच पचास हजार से ऊपर सारा टैक्सेबल हो जाता है, वहाँ पे ऐसा नहीं है, पाँच हजार तक एग्जेम्प्ट है, बाकी का आपका टैक्सेबल होता है। तो ये पूरा का पूरा था हमारा पॉइंट किसका, गिफ्ट का। क्लियर है गिफ्ट का पॉइंट? तो आपका एग्जाम में गिफ्ट के ऊपर आएगा तो अब बहुत सारा कंटेंट मिल गया आपको लिखने का, रिलेटिव का डेफिनेशन लिखना, उसमें नॉन रिलेटिव का लिखोगे, एक बार आप पढ़ोगे ना तो आपको सारा समझ में आ जाएगा। बाकी नोट्स में से अभी मैं पढ़वा के दिखा दूँगा कि क्या क्या है इसमें। चलिए सर, हमने पहला पॉइंट कवर कर लिया गिफ्ट। मैंने चार क्वेश्चन बोले थे, चार में से एक क्वेश्चन हो गया हमारा डन, गिफ्ट। अब बात करेंगे अगला main question, that is dividend. चलिए सर, डिविडेंड। सर पचास हजार अलग अलग फ्रेंड से ले तो, तो वो सारा इंक्लूड होगा। पचास पचास अलग फ्रेंड से लोगे तो वो आपने दो फ्रेंड से पचास पचास लिया तो एक लाख रुपए होगा और वो टैक्सेबल हो जाएगा। कहता है सर डॉरी भी मैरिज में एग्जेम्पशन हो। अनुराधा मुझे समझ में नहीं आया डॉरी मैरिज क्या है ये। सर अगर हम किसी को कुछ गिफ्ट करते हैं तो गिफ्ट अमाउंट का हमको एग्जेम्पशन मिल सकता है? बिल्कुल, अगर आपने गिफ्ट किया है, आप कंपनी हो तो आपने गिफ्ट किया है तो आप पी एंड एल के डेबिट में उसका एग्जेम्पशन ले सकते हो। सर पूरे टैक्स लगेगा? बिल्कुल नेहा, पूरे पचास हजार एक रुपए पूरे पे टैक्स लगने वाला है। ये डॉरी क्या कह रहे हैं मेरे को समझ में नहीं आया। सर क्लास के बाद WhatsApp चेक, अच्छा कंपनी लॉ, कंपनी लॉ में देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं तो एग्जाम के टाइम पे मैं कुछ बीस क्वेश्चन बता दूँगा जिसमें से पेपर आता है तो वो एग्जाम के टाइम पे बात करें। सर फर्म वाले चैप्टर भी कराना है? हाँ बिल्कुल, हम फर्म वाले चैप्टर भी करेंगे जो कि हमारा आपका पार्टनरशिप फर्म है और एक पीजीबीपी, दोनों को एक साथ कवर करेंगे। अच्छा दे, अच्छा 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 ठीक है ठीक है ठीक है। तो अनुराधा का कहना है कि सर जो मैरिज के टाइम पे दहेज, सर उसे दहेज बोल के बेकार ना करें उस शब्द को, वो दहेज होता ही नहीं, वो गिफ्ट होता है, ठीक है ना। उसे क्या बोलते हैं हम, गिफ्ट बोला जाता है। तो अब, अब जैसे मान लो मैं, अगर मैं आपको टैक्स प्लानिंग समझाऊं तो टैक्स प्लानिंग का मतलब आपको, आपका टैक्स मान लो 20 लाख बन रहा है, मैंने कुछ ऐसा प्लानिंग स्ट्रक्चर किया जिससे आपका टैक्स बन के आ गया 1 लाख रुपए, तो मैं अपना चार्ज लूंगा। तो मैं आपको टैक्स चोरी करवाने के थोड़ी पैसे ले रहा हूं आपसे, टैक्स प्लानिंग के पैसे ले रहा हूं। किस चीज के ले रहा हूं मैं? टैक्स प्लानिंग। ऐसे नहीं कि सर आपने टैक्स चोरी करवाया उसके पैसे मैंने आपको दे दिए, तो वो नहीं, सिर्फ टैक्स प्लानिंग। ऐसे ही मैरिज के टाइम पे दहेज वगैरह, दहेज वर्ड है, income tax वाले बोलते हैं कोई दहेज नहीं होता, वो गिफ्ट मिल रहा है उसे रख लीजिए चुपचाप, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उनका लॉ जो है ना, जो कि मैरिज एक्ट का लॉ है, वहां पे दहेज का है, तो हर लॉ का ना अपना अलग प्रोविजन है। जैसे मैंने कहा कि भैया आपका सिंपल सी बात है, कार्ड खेलना, आपने समझा है कि आपके हिसाब से देखो जुआ खेलना एक इलीगल है, तो कुछ लॉ उसे इलीगल मानती है, income tax बोलती है कि भैया जुआ खेलना इलीगल नहीं, अगर 30% टैक्स दे दो तो वो क्या हो जाएगा, लीगल हो जाएगा। तो हर लॉ का अपना अलग अलग है। चलिए सर आगे चलते हैं, डिविडेंड की बात कर रहे थे हम।